इसमिल्ला इर्वाहन इर्वाहीम असलाम वालेकुम दोस्तों NTS ट्रेस्पास्टर की जानिब से आप सब को अबनी चैनल में खुश्वम्दीब कहता हूँ आज से दोस्तों CT 2008 का पेपर औरिजनल पेपर शुरू कर रहे हैं आज का पार्ट पार्ट वान है मैथमेटिक पोर्शन शुरू कर रहे हैं और ये पेपर दो है न ये P2 ब्लू कलर का पेपर था दोस्तों बुक की कलर दोता हूँ ग्लू और P2 इसमें P1, P2, P3, P4, P6 तक पेपर गए हैं क्यांकि इसके केंडिरेस बहुत ज़्याद थे तो 6 पेपर इसके हो चुके हैं 2018 में मैं कोशिक करता हूँ कि ज़्याद से ज़्यादा पेपर अप्लोड करूँ तो सबसे पहले आपको पेपर रिताता हूँ देखे दोस्तों This is the complete paper ये देखे पेज नमबर 1 में एक से 3 तक क्विस्चन है इस तरह पेज नमबर 2 आफिर में देखे पेज नमबर लास्ट पेज 95 से 100 तक क्विस्चन है ये टोटल पेजी से 3 बारत तेरे टोटल पेजी से 20 पेजी से हैं टोटल तो शुरू करते हैं आप पास हमारे पास हैं मैथमेटिक पॉर्षण हैं देखे दोस्तों दिस इस मैथमेटिक पॉर्षण एंड इस इस क्विस्चन नमबर 1 किछ नमबर 1 में कहते हैं कि विच वन आप तो पॉल्विंग विन डाइग्राम रिप्रेजेंट A माइनस B ये तो बच्चों वाले क्विस्चन है इंते हाई इजी क्विस्चन है तो A माइनस B को रिप्रेजेंट कैसे करेंगे आप्शन D इसमें करेक्ट आप्शन है करेक्ट आप्शन इसमें आप्शन D है दोस्तों विच नमबर 2 झेखें तोड़ा सा मुश्किल है A triangle has elements ट्राइंगल के कितने elements होते हैं दोस्तों ट्राइंगल के कितने elements होते हैं तोड़ा सब को में मिश्वल में दिकाता हूं ट्राइंगल ड्रा करके देखें जरा त्लीज suppose this is the triangle खुर यद है इसमें छे trzy elements है कुँ कुँ से हैं देखे यह एक एंगल है वन दो और यह ती तीम यह होगे हैं और तीम इनके sides हैं एक दो और तीन तो तीन और तीन छे होते हैं तो ट्राइंगल के टोटल एलिमेंट्स कितने होते हैं? option B गर्रेक्ट आप्शन गर्रेक्ट आप्शन इसमें option B है अब question number 3 जरा ये और भी मुश्किल है question number 3 को देके दोस्तों question number 3 if A is equal to A, B, C कोई भी सेट है, सेट A is equal to इसके elements है A, B, C and सेट B is equal to 4, 6 दो elements है इसके तो आगे कहता है कि हाँ मेनी binary relations आप A multiplied B आप दिया रहा है इसके binary relations कितने बनते हैं इसका तरीका तो copy link दिया full details से अगर आपको बताना चाहूं तो मुश्किल होगे लिचे में आपको तिक्नीक बताता हूं देखें किस तरह find out करोगे इसके यह question है अलड़ी में लिख शुका हूं this is the question अब क्या करने सबसे पहले आपने A to A multiplied B, B मालूम करें A जर्भी B मालूम करें तो इसके element 3 जर्भी 2 यह वाज़े का 6 अब क्या करें कि 2 raise to 4 6 करें 2 raise to 4 6 यह 6 जो आया उसको power बना लें 2 की अब यह देखें तो देखें 2 जर्भी 2 4, 5, 6 इसको अगर आप मॉंटिप्लाई करोगे तो इससे answer आएगा 64 64 तो इसके binary relations कितने relations है देखें option इसमें है option C correct option इसमें option C है दोस्तों this is the correct option ठीक है दोस्तों और यह देखें यह P2 का paper है blue color का book है और 2018 का paper है यहां जी यह 18 लिका होते है न यह 18 जिसमे 16 लिका होते है तो 2016 का है 17 लिका होते है तो 17 लिका है अब जो आने वाले हैं यह 19 की होंगी आगे देखें question number 4 को ज़रा देखें दोस्तों question number 4 question number 4 देखे यहां पर तोड़ा सा नजर नहीं आरा है मैंने इसको MSWall में लिख चुका हूँ वहां से देखते हैं देखें यह वाले question उस paper में नदर नहीं आरा सही तरफ यह question है 5x जा मंग 11 is equal to 31 5x plus 11 is equal to 31 तो x plus 4 की value क्या होगी इसको point करना है दोस्तों अब देखें इसको कैसी के solve करोंगे इसको ऐसा solve करने के इस capital जैदा बढ़ा करों 5x less 11 यह हमें ग्यार है 11 तो पहले तो हमने क्या करने x की value point करनी है 5x is equal to 11 11 पर इस तरफ लेओ तो 5x यह बन जाएगा 20 तो x की value हमारे पास आ जाएगी 20 divided by 5 is equal to 4 x की value क्या आ गई 4 अब देके x plus 4 की value क्या बन जाएगी x की जगा पर वर की value put करें तो 4 plus 4 is equal to 8 अब देके option C correct option इसमें option C है this is the correct option यह पर में देखते हैं के उसमें option यहां में देके option C है correct option this is the correct option question number 5 को अज़र देके question number 5 4 rectangle है sides 2x plus 3x and an area of 24 what is the value of x इस question को मैं इसमें लिक चुका हूँ देखे यहां पर सही तरह नज़र आएगे आपको this is the question इसे मलून करते हैं तो area of rectangle rectangle की area जो है न वो limit multiplied by wal तो यहां पर दो sides हमें दिये गया है हम यह भी दिया गया है के given l multiplied by w जो है यह is equal to 24 है अब value को put करना है putting the value तो value में दिये गया है value क्या है 2x less sorry multiplied multiplied by 3x is equal to 24 यह equation बन गई अब इसको solve करना है तो यह जाएगे 6x raised to 4 2 तो जरब में जो होते हैं न दोस्तों टाकत जबा होते हैं तो this will be equal to 24 6x square यह आजाएगा अब इसमें से x की value point करना है तो यह 24 divided by x आजाएगा 6 आजाएगा फिर देखें once again x square will be equal to 4 x square is equal to 4 तो x की value आपास क्या जाएगी 2 तो answer will be देखे option a इसमें correct option जो है न दोस्तों this is correct option option a question number 6 को जरब देखते हैं question number 6 को if x minus 4 is 2 greater than y then x plus pi is how much greater than y दो मुश्किल question है जरब यह में स्वाल में आपको लेके जाता हूँ देखें कापी मुश्किल स्वाल है दूस्तों यह इसको जरब और से देखें पहले question को देखें जरब question जरब देखें कि देखें कि x minus 4 is 2 greater than y x minus 4 is 2 greater than y फिर कहता है कि x plus 5 is how much greater than y x minus 4 दो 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 ज़्यादा है तो x plus 5 यह y से कितना ज्यादा होगा तो x minus 4 greater than y इसको किसे लिखना है इसको लिखने का पुरीकर तोड़ सीख ले इसको ऐसे लिखना है x minus 4 minus y is equal to 2 लिखना है पहले वाले को अब इसमें इस x की वेलिपाइट करें तो इसको ऐसे हो जाएगा x minus 4 is equal to 2 plus y 2 plus y आजाएगा अब x को इस तरब लेगो ठीक है 2 और वो पो इस तरब लेगो plus y तो x अपारे फास आजाएगा y plus 6 y plus 6 तो इसको बतलब है x y से 6 गुना स्यादा है x is 6 more than y क्या हो जाएगा x is 6 more than y अब दूसरी बात देके x plus 5 is greater than y कितना हो जाएगा अब इस x में x की value पुट करनी है x की value बारे पास है x plus y x y plus 6 y plus 6 plus 5 is greater than y अब य जाएगा 11 greater than y तो अमें क्या पत्र चला गया y is greater than x plus y answer तो answer e e is the correct option option e this is the correct option e question तोड़ा सा tricky है इसको अच्छे तरह से सबढ़ने की कोशिश करें दोस्तो वहाँ देखते हैं पेपर में option e is a correct option ओगे तो आज के लिए इतना काफी है दोस्तों इसके mathematic portion के question काफी टप है तमाम के तमाम question एक अड़ा question तोड़ा सा असान है बाकि तमाम के तोवाम question अगर आपने ये सही तरह सीख लिए तो उम्यूद करता हूँ कि इंशाल्ला अपना काम नहीं होंगे तो जिन दोस्तों को वीडियो पसंद आई हैं समझ गए हैं तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना पत बुलिएगा Thank you for watching